नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Namrata और आप सभी लोगों का Beauty tips Namrata चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, अगर आप अपने असमय सफ़ेद हो रहे बालों को बिल्कुल नेचुरल तरीके से काला बनाना चाहते हैं, घना बनाना चाहते हैं, सिल्की शाइनी बनाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखना। दोस्तों, आपके बालों से जुड़ी हर एक समस्या को ख़त्म करके ये नुस्खा आपके बालों को काला करेगी नेचुरल तरीके से और साथ ही साथ बालों में जान लाएगा ये नुस्खा। बहुत अच्छा नुस्खा है, तो इसलिए आप वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस आप जरूर करना, इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा आंवला पाउडर। आंवला पाउडर आप सभी लोग जानते हैं हमारे बालों के लिए कितना अच्छा होता है। आंवला पाउडर में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है और साथ ही साथ ये जो आंवला पाउडर होता है बालों को नेचुरल तरीके से काला बनाता है, बालों में चमक लाता है, बालों में जान लाता है। आप सभी लोग जानते हैं। दोस्तों, जो ये आंवला पाउडर होता है ये खाने में भी फ़ायदा करता है, सेहत के लिए, स्वास्थ्य के लिए और हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो इसलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो चम्मच ले लिया है आंवला पाउडर। ये आंवला पाउडर आपके बालों को घना भी करेगा, काला भी करेगा, साथ ही साथ बालों में जान लाएगा। अगर आपके दो मुँहे बाल हैं तो उनको भी सही करेगा। अब इसके बाद में हम दूसरी सामग्री लेंगे, ये है दोस्तों कॉफ़ी पाउडर। आप किसी भी कंपनी का कॉफ़ी पाउडर लीजिए। कॉफ़ी पाउडर दोस्तों क्या होता है, कैफीन, और ये कैफीन हमारे बालों को नेचुरल तरीके से काला करने में मदद करता है। तो आप क्या करें, इसमें करीबन दो छोटे चम्मच कॉफ़ी पाउडर आप इसमें डाल दें। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और दोस्तों में शेयर कर देना। बहुत अच्छा नुस्खा है, नेचुरल तरीका मैं आपको बता रही हूँ। इससे आपके बालों को कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा, कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो यहाँ पे इसको हम क्या करेंगे, दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। आप जब इस नुस्खे को यूज करेंगे अपने बालों में तो आपको इसका जो रिजल्ट है एक बार में ही दिखेगा, ठीक है ना, एक बार में ही इसका रिजल्ट आपको दिखेगा। अगर आपके बाल टूट रहे यानी कि हद से ज़्यादा आपके बाल झड़ रहे हैं, आपके सिर में गंजापन आ रहा है, तो उस समस्या को भी ये ख़त्म करेगा, नए बालों को भी उगाएगा। कहने का मतलब है आप ज़्यादा हो तो आप सर्च कर लेना आप गूगल पर, तो आपको पता चल जाएगा इसके बारे में, बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे हम दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, इसमें डालना है एलोवेरा जेल। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मार्केट वाला एलोवेरा जेल डाल दिया है, इसमें दो चम्मच। अगर आपको कम लगे तो आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि पूरा हमें जो पेस्ट तैयार करना है पूरा एलोवेरा जेल से ही करना है। अगर आपके पास में ताज़ा एलोवेरा पत्ती से अगर आप जेल निकाल सकते हैं, अगर है आपके पास में ताज़ा पत्ती, तो उसमें से आप ताज़ा जेल भी ले सकते हैं। तो आप इस तरीके से इसमें एलोवेरा जेल मिलाइए और मिला करके आप क्या करें, इसको तैयार कर लीजिए। ये आपकी होम मेड डाई बन करके तैयार हो गई है और बिल्कुल नेचुरल तरीके से नेचुरल कलर लाएगी और आपके बालों को बिल्कुल नेचुरल तरीके से काला बनाएगी। आप देखना आपके बालों की हर एक समस्या, मैं आपसे बोल रही हूँ, हर एक समस्या आपकी समाप्त हो जाएगी और आपके बाल बहुत अच्छे लगेंगे, बहुत सुंदर लगेंगे, घने लंबे हो जाएंगे। कहने का मतलब है, मैंने आपसे बोला ना कि बालों से जुड़ी हर एक समस्या आपकी ख़त्म होगी। तो इसका मतलब ये हुआ है कि अगर आपके बाल लंबे नहीं हो रहे तो आपके बाल लंबे होंगे, घने नहीं हो रहे तो घने होंगे, आपके बाल झड़ रहे हैं तो झड़ना बंद हो जाएगा, आपके बालों में डैंड्रफ है तो डैंड्रफ भी ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि हम इसमें यूज कर रहे हैं आंवला पाउडर और कॉफ़ी पाउडर और एलोवेरा जेल। तीनों ही चीज़ें अपने आप में बहुत अच्छी हैं बालों के लिए, ठीक है ना। एलोवेरा क्या करता है, ये भी हमारे बालों में चमक लाता है, शाइनिंग लाता है। तो अब आपको लगाना कैसे है, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने बालों में शैम्पू कर लेना है। अगर तेल वगैरह लगा है तो सबसे पहले आप अपने बालों में शैम्पू करिए। शैम्पू से आप अपने बालों को साफ करें और उसके बाद में बालों को सुखाने के बाद में आप क्या करेंगे, इस जेल को यानी कि इस पेस्ट को अपने बालों में लगा लेंगे। बालों की जड़ों में, पूरे बालों की जड़ों में अच्छे से लगाइए, क्योंकि आपने देखा होगा हमेशा जो बाल होते हैं वो जड़ों से ही सफ़ेद होते हैं। अगर आप इस नुस्खे को पूरे बालों में भी लगाएंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे क्या होगा, एक तो आपके बाल डार्क होंगे, डार्क कलर आएगा बालों में, साथ ही साथ आपके बाल में चमक आएगी, दो मुँहे बालों से निजात मिलेगी। तो आप चाहें तो इसको बालों की जड़ों में लगा लें सिर्फ, या फिर आप बालों की लेंथ में भी लगा लें। मैं तो आपसे यही कहूँगी आप पूरे बालों में इस नुस्खे को लगाइए और लगा करके आप इसे करीबन दो घंटे के लिए छोड़ दीजिए। बस आपको इतना सा करना है, दो घंटे के लिए इसे छोड़िए और उसके बाद में आपको क्या करना है, मात्र पानी से धो लेना है, सिर्फ पानी से। पानी से धोने के बाद में आपको क्या करना है, जब आपके बाल सूख जाएं, दोबारा से सुखाना है, सूख जाएं तो उसके बाद आप अपने बालों में ऑयलिंग करिए। आप चाहें तो नारियल का तेल लगा लीजिए, आप चाहें तो बादाम का तेल लगा लीजिए, या फिर दो तेल एक साथ मिक्स करके लगा लीजिए। तो तेल लगा करके और बालों में मसाज कर दीजिए और बालों को रात भर के लिए छोड़ दीजिए। दूसरे दिन आप अपने बालों में फिर से माइल्ड शैम्पू लगा लीजिए। आप देखना, यानी कि बालों को साफ कर लीजिए, आप देखना नेचुरल कलर मिलेगा। मैं आपसे बोल रही हूँ तो इसलिए आप इसे ट्राई करना, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप ये मत सोचना कि पता नहीं अच्छा है कि नहीं है, अरे यूज करने में क्या जा रहा है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना, यूज कर लीजिए, उसमें क्या जा रहा है, कोई केमिकल नहीं मैं बता बता रही हूँ आपको कि जो कि आपके बाल ख़राब होंगे। आप इसे यूज करिए, इसका रिजल्ट आपको then there मिलेगा। तो इस तरीके से आप क्या करें, हफ्ते में इस नुस्खे को दो से तीन बार यूज करिए और आप खुद ही देखेंगे आपके सफ़ेद बाल हैं वो काले होने लगे, यानी कि आपके बाल काले होने लगे हैं। तो आप खुद ही देखेंगे इसका रिजल्ट और मुझे खुद कमेंट करके thanks बोलेंगे। तो ये बहुत अच्छा नुस्खा है, गजब का नुस्खा है, आजमाया हुआ नुस्खा है, क्योंकि सफ़ेद बाल होने की समस्या आजकल आम बन चुकी है और हर किसी को है। तो आप इसे ट्राई करिए, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, ये आपकी होममेड डाई है। चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों शेयर करें, चलो।